Advent of Europeans in India. मेरी जो डार्क एजेस की डिबेट है ना, उसमें से मेरे जो तीन टॉपिक हैं, advent of European, successor states और वीक सक्सेसर्स ऑफ मुगल्स, वो मुझे एक एक करके एक्सपैंड करने हैं। This is the agenda for me in today's class. Advent of Europeans की बात करी जाए तो you know all the content by the way, जो अभी मैं स्टार्ट कर रही हूँ उसके साथ में, so you will be answering all the points. First power to enter India, Portuguese. Year 1498। कौन आया था? Vasco da Gama. कहाँ आया था? कैलिकट। किसने रिसीव किया इसको? जैमोरिन ऑफ कैलिकट ने इनको रिसीव किया। जैमोरिन रूलर है क्या? It's a position, it's a position, rulers के नाम अलग रहेंगे। तो हमारे पास में जैमोरिन जो है, उन्होंने कैलिकट में बड़ी इज्जत से वास्को डा गामा जो है उनको ग्रीट किया and as a result the Portuguese had now come to India. तो कैलिकट पहुंचे थे और यहां से होगी शुरू इनकी trading. Keeping that in mind, before I even talk about these people, can you tell me the reasons so as to why these people had come to India? Ottoman Empire, ठीक है, Ottoman Empire क्या? They blocked their way. उन्होंने कॉन्स्टेंटिनोपल को कैप्चर कर लिया सबसे पहले तो। कॉन्स्टेंटिनोपल को कैप्चर किया स्टूडेंट्स, और इसकी वजह से हम देख रहे हैं कि यूरोप में भी इनका वर्चस्व बढ़ रहा है और एशिया में भी बढ़ रहा है। तो इन्होंने लैंड का जो रास्ता है पूरा और मेजर सी रूट्स जो हैं एशिया की तरफ, इंडिया की तरफ खास करके, उनको ब्लॉक कर रखा था। तो यूरोपियंस को अगर कोई सामान लेना है तो उनको बहुत ही भारी खर्चा करना पड़ता था। पहले तो इंडियंस अपनी ड्यूटी लगाएंगे, फिर जो ट्रैवलर्स हैं, जो ट्रेडर्स हैं, जो इस सामान को यहाँ से लेकर जा रहे हैं, वो अपनी ड्यूटी लगाएंगे। फिर उसके बाद में जो आपका ऑटोमन एम्पायर का रास्ता हो गया जहां से निकल के यूरोप तक वो जाएगी सामान, वो अपनी ड्यूटी लगाएंगे। एज अ रिजल्ट ये जो ओरिएंटल गुड्स हैं, हमारे यहाँ के गुड्स को क्या बोलते हैं? ओरिएंटल गुड्स, इनकी डिमांड जो है वो बढ़ी भी बहुत ज्यादा है, लेकिन है बहुत एक्सपेंसिव है। इस वजह से पोर्चुगीज जो है वो एक दूसरा रास्ता खोजने की कोशिश करेंगे। So the one reason is the rising power of Ottoman Turks. What else? Renaissance impact हुई है ये सारी चीजें। We know that in the 15th century the idea, the concept of Renaissance is something which is burning up in Europe. Renaissance is nothing but rebirth. This rebirth was the cultural awakening and the scientific explorations that were a added part to it. हम देखते हैं कि ये लोग क्या करें, अपनी सारी पुरानी किताबों पे वापस चले गए, क्लासिक लिटरेचर पे। इन्होंने अलेक्जेंडर के काम देखे, रोमन एम्पायर कैसे फैला, ये सारी चीजें देखी, उससे इंस्पिरेशन ली और बोला कि why not we can do it, why can not we do it again. And as a result they started using astrolabe and mariner's compass. पढ़ी है ना ये सब बातें मिडिवल इंडिया के अंदर। तो एस्ट्रोलेब और मरीनर्स कंपास जो है इसको हम लोगों ने यूज करना शुरू कर दिया and as a result we were able to find the sea route towards India.
सो रेनेसां हो गया, रेनेसां के साथ में मेरे पास में use of astrolabe plus mariners compass. Pope के साथ कोई ट्रीटी करी थी क्या इन्होंने? Yes, these people had a treaty with the pope, और उसके तहत उसने पोर्चुगीज को ये कहा मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम्हारे को अफ्रीका के केप नॉर्थ से इंडिया तक जो भी टेरिटरी मिलती है तुम्हारी, provided you will spread Christianity. तो ये एक इमेजिनरी लाइन बना ली थी इन्होंने अपनी कि तुम्हारा एम्पायर कहां पर होगा। तो एक पॉइंट मेरे पास में क्या हो गया, treaty with the Pope in the year 1453. This was another reason. As a result of all of these points, students, I am seeing that what is happening, Vasco da Gama, who is very much interested in exploring the sea, will land up in India in 1498. कैसे पहुंचे थे इसकी बात तो हम कर ही चुके हैं, ठीक है, बहुत आसानी से पहुंच गए थे, happy happy. He was almost dying in the sea and then he was helped by a Gujarati trader. Keeping that in mind, students, I know that this guy has landed. Once he has landed here, we see that he will be taking up a lot of spices, especially from Calicut. और इसकी वजह से जैसे ही पोर्चुगीज में पहुंचेगा वापस पोर्चुगल में, हम देखेंगे कि ये बहुत हायर प्रॉफिट पे वो सामान बेच देगा। तो पोर्चुगल में उनकी वाहवाही हो गई। नेचुरली बाकी लोग देखेंगे अरे यार ये तो एक ही ट्रिप में इतना बड़ा आदमी बन गया, वो लोग भी अपना सामान पैक करेंगे और चलो India. As a result students, you will see that the Portuguese will soon start creating trading posts in our country. After Vasco da Gama, the first person who established a trading factory, a trading post in India was not the governors, that is Almeida or Albuquerque. It was a guy whose name was Pedro. तो पेड्रो जो है, ठीक है, इन्होंने हमारे देश के अंदर जो है पहली फैक्ट्री, एक ट्रेडिंग पोस्ट जो है उसको सेटअप किया था, बीइंग अ पोर्चुगीज। हमारे पास में एक पोर्ट है या ट्रेडिंग पोस्ट मान लो जिसे कहते हैं Cannanore, a trading post known as Cannanore. Do you know how it is identified as today? का पुराना नाम क्या है कैननोर का? एक पुराना पोर्ट है एंशिएंट इंडिया का, होमवर्क सर्च फॉर it. तो पेड्रो है हमारे पास में स्टूडेंट्स, और पेड्रो की अगर बात करी जाए तो इन्होंने आपके पास में कैननोर जो है यहाँ पर जाकर एक ट्रेडिंग पोस्ट बना लिया। इसके बाद में हम देखते हैं कि भाई वास्को डा गामा जो है वो वापस से आएंगे। मैं आपको लिखवाऊंगी ये पॉइंट्स, don't worry, एक बार के लिए सुन लेंगे। I will put in a lot of years also in between. So यहाँ पर स्टूडेंट्स हम लोग देखते हैं that when we talk about Vasco da Gama, एक बार में ही पैसा थोड़ी कमा लेंगे, वापस आए थे ये, वापस आइए और दोबारा से इन्होंने ट्रेडिंग पोस्ट सेटअप किया एट कैलिकट। यहाँ पे स्टूडेंट्स आप देखेंगे हमारे पास में लास्ट ईयर्स के अंदर ऐसे क्वेश्चंस आए हुए हैं कि ब्रिटिशर्स ने लाइन बाय लाइन कहां पर फैक्ट्री सेटअप करी या फिर डच ने कहां पर फैक्ट्री सेटअप करी, etcetera etcetera. Keeping that in mind, year याद रखना तो नामुमकिन है। तो मैं क्या करूंगी, मेरा कंटेंट ही ऐसे अरेंज करूंगी एक के बाद एक कि मुझे याद रह जाए कि पहले हमने कैननोर लिया, फिर हमने कोची लिया, फिर हमने कैलिकट लिया, so on and so forth. So my content arrangement should be in a manner wherein it is going on in a chronological manner instead of remembering the dates. तो यहाँ पर मुझे मालूम है पेद्रो जो है, पेद्रो ने एक ट्रेडिंग पोस्ट बनाया। पेद्रो के बाद में मेरे पास वास्को दा गामा फिर से आए और उन्होंने कैलिकट के अंदर भी ट्रेडिंग पोस्ट बना लिया। इसके अलावा जैसे ही हमारे पास में पोर्चुगीज को रियलाइज हो गया भाई यहाँ तो बहुत पैसा है, as a result we see that Portuguese governors directly appointed by the king of Portugal will be arriving in India. कौन आ रहा है भाई? सबसे पहले Almeida, followed by Alba, Q U E R Q U E, Albuquerque. Do we have any other Portuguese governor? I did not tell you last time, there's one more. Yes, it's Nino da Cunha. ये तीन है अपने पास में, तीन पोर्चुगीज गवर्नर्स हैं और ये क्या कर रहे हैं भाई, इंडिया के अंदर ट्रेडिंग पोस्ट्स बना रहे हैं और इनका एम है जितना ज्यादा हो सके पैसा भेजो पोर्चुगल में। अल्मेडा से एसोसिएटेड क्या है भाई? Which policy? Cartras system और दी ब्लू वाटर पॉलिसी। इसको शिप से नीचे उतरना अच्छा नहीं लगता था, इसने डिसाइड किया पहले मैं एक बार पानी के अंदर अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड बना लेता हूं। पानी के अंदर स्ट्रॉन्ग होल्ड कैसे बनता है, मैंने आपको पिछली बार भी बताया था, Pirates of the Caribbean Sea है जैसे मूवी। अब वहां पे ये जैक स्पैरो ये सब क्या कर रहे हैं, इन्होंने एक स्पेसिफिक पानी के एरिया में अपनी मोनोपोली कर दी। अब किसी भी देश गवर्नमेंट का शिप वहां से जा रहा हो, ये लोग उसमें चोरी चकारी कर लेंगे। पोर्चुगीज जो है उनको कोई भगवान ने थोड़ी ऑर्डर दे दिया था कि ये पानी तुम्हारा हो गया, और उनके राजा ने कह दिया, पोप ने कह दिया कि any territory in India is yours. अरे भाई तुम्हारे कहने से क्या होता है? कीपिंग that in mind, ये लोग क्या करेंगे, अपनी डोमिनेंस वायलेंस से एस्टेब्लिश करेंगे। Technically they were like pirates in our water and these people were trying to assert and establish their dominance. तो अल्मेडा जो है इनसे एसोसिएटेड है मेरी ब्लू वाटर पॉलिसी, और इस ब्लू वाटर पॉलिसी के तहत स्टूडेंट्स मुझे पता है that these people are trying to establish control in the water, in the Indian waters. Next मेरे पास में है एल्बकर्की। इनके टाइम पे पोर्चुगीज को अपना सबसे प्यारा सिटी मिल गया, that is Goa. Goa से इनको इतना प्यार था कि मैंने आपको बताया था इंडिपेंडेंस होने के 20 साल बाद धक्के मार के मिलिट्री एक्शन से हमने निकाले पोर्चुगीज को इंडिया से। गोवा नहीं छोड़ना चाहते थे ये लोग बिल्कुल भी। So keeping that in mind, Goa इन्होंने कैप्चर किया था बीजापुर के सुल्तान से, और ये एल्बकर्की की रेन में हुआ है। इसके अलावा स्टूडेंट्स आप लोग देखेंगे कि हमारे पास एक गुजरात के रूलर हैं बहादुर शाह। बहादुर शाह पे अटैक करने कौन आया था? हुमायूं आया था। जब वो अटैक करने आ रहा था गुजरात की तरफ, वो डर गए।
वो डर गए और वो किससे नेगोशिएट करने चले गए? पोर्चुगीज से नेगोशिएट करने चले गए। पोर्चुगीज को उन्होंने एक आइलैंड दिया, आइलैंड ऑफ बसेन। और उसके अलावा पोर्चुगीज का इंटरेस्ट और कहां पर था? दमन एंड दीव में इंटरेस्ट था। तो दमन एंड दीव में इनिशियली तो उनको स्टॉप कर दिया गया, लेकिन आगे जाके बहादुर शाह की प्रेजेंस की वजह से उन्होंने वहां भी एक फोर्ट सेटअप कर लिया। ये जो चेंजेस हुए हैं, these have happened during the time period of Nino da Cunha. So here I know that Bassein and Daman and Diu were now controlled by the Portuguese, and this was due to the help of Bahadur Shah, जो कि हुमायूं से डर के इनको ये सामान दे देता है। This is my story with respect to the expansion of Portuguese in India. जब ये एक्सपैंड कर रहे हैं, लगभग इसी टाइम पर स्टूडेंट्स आप देखेंगे 1608 आते आते, ये काफी टाइम पीरियड निकल गया, अभी मैं आपको इसके ईयर्स भी दिखाती हूँ। हमारे पास में ये लोग 16th century में डोमिनेट कर रहे हैं और 17th century आते आते, that is 1600s के ईयर आते आते, हमारे पास एक और मेजर पावर इंडिया के अंदर आएगी, which is English East India Company. English East India Company की अगर हम बात करें तो वो इनके साथ कंटेस्ट करने लग जाएगी for power, and ultimately they will become more supreme in comparison to Portuguese. Portuguese की पावर ज्यादा आपके पास में 16th century में ही रही है, इसके बाद डिक्लाइन होने लगेगी। लेकिन क्या ये कंप्लीटली वाइप आउट हो जाएंगे हमारी कंट्री से? नो, ये तो इंडिपेंडेंस के बाद भी वाइप आउट नहीं होने वाले। हम देखेंगे इनसे हमें फाइनली गोवा जो है उसको कैप्चर करना पड़ेगा।